Hello friends, welcome back to Differential Academy. आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे हम Constitution of India. देखिए, टॉपिक को हम प्रॉपर स्टोरी के फॉर्म में समझेंगे ताकि इंपॉर्टेंट फैक्ट्स और पर्सन्स आपको इजीली याद रहें, क्योंकि स्टोरी के फॉर्म में क्या रहता है, जब भी आप क्वेश्चंस करते हो तो आपके माइंड में एक प्रॉपर नेटवर्क हो जाता है इस इन्फॉर्मेशन का, और पता रहता है कि कौन से पर्सन ने कोई पर्टिकुलर इवेंट को परफॉर्म किया था, कौन कौन से लोग उसमें जो शामिल थे, ठीक है। और वीडियो के लास्ट में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को भी देखेंगे जो कि हमारे जितने भी कंपटीशन एग्जाम है, लाइक यूपीएससी है, सीजीएल है आपके, और एमपीपीएससी है, यूपीपीएससी है, सभी एग्जाम के जो रिपीटेड क्वेश्चन है जो हमारे इस टॉपिक पर ऊपर बेस्ड हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए Constitution of India के बारे में। तो देखिए, स्टार्टिंग हमारी हुई 1757 से, जब हमारा बैटल ऑफ हमारी प्लासी हुई, और 1764 में जो बैटल ऑफ हमारी बक्सर हुई, ठीक है। तो इन दोनों को जीतने के बाद जो ब्रिटिशर्स थे उन्होंने एक काफ़ी सारे एक्ट पास करे हमारे इंडिया के अंदर, ताकि वो प्रॉपर अच्छे से रूल कर पाएँ और इंडियन जो हमारी जितनी भी रियासतें हैं भारत की, उन सब पर दबाव बना सके कि भाई ऐसे ऐसे चीज़ों को लेके चलना है, और उनको ये भी लगा, लगता रहे कि भाई हम उनके बेनिफिट के लिए काम कर रहे हैं, ठीक है। तो अगर एक्ट देखते हैं, देखिए 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट हो, चाहे 1853 का चार्टर एक्ट है, 1909, 1909 का मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म, जिसको आप क्या बोलते हो, इंडियन काउंसिल एक्ट 1909 भी बोलते हो, ठीक है। तो काफ़ी सारे एक्ट पास किए गए, तो ताकि हमारे जो लोग हैं इंडिया के, ताकि उनको ये लगता रहे कि वो उनके बेनिफिट के लिए काम कर रहे हैं, ठीक है। तो बात करते हैं, देखिए 1947 द इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट, ठीक है, 1947 में जो एक्ट हमारा जो ये पास किया गया है, तो इससे हमारी क्या है, थोड़ी सी पिक्चर क्लियर हुई Constitution of India की, ठीक है। वहाँ से हमारा क्या हुआ, थोड़ा सा शुरुआत हुआ कि कैसे कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली बनानी चाहिए, क्या क्या चीज़ें हैं। तो यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे आपकी स्टोरी को, ठीक है। और इससे पहले जितने भी हमारे जो एक्ट हैं वो हम दूसरी वीडियो में ऑलरेडी स्टोरी के फॉर्म में डिस्कस कर चुके हैं, जो हर एक्ट का अपना पर्टिकुलर जो अहम वो थी, उसके कुछ पॉइंट्स थे कि क्या क्या चीज़ें उसमें जो फॉलो की जाएंगी, ठीक है। तो 1947 में हमारा क्या है, भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट को लागू किया गया। अब इसकी कुछ मेन मेन जो बातें हैं वो हम डिस्कस करते हैं, जो कि इंपॉर्टेंट होती हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। तो सबसे पहली बातें थी हमारी इसके अंदर, तो पहला पॉइंट था कि इसमें दो अधिराज्यों की स्थापना की जाएगी, ठीक है। दो अधिराज्य में का मतलब है हमारे जो दो हमारे जो जो कंट्रीज हैं, फॉर एग्जांपल पहला है हमारा क्या, इंडिया, और दूसरा क्या है, पाकिस्तान, ठीक है। दूसरा हमारा पाकिस्तान है, और ये 15 अगस्त 1947 को, ठीक है, भारत और पाकिस्तान नाम के दो अधिराज्य बना दिए जाएंगे। तो उन्होंने ये इस बात को कहा और उन्होंने बोला कि जो इसके बाद जो डिपार्टमेंट जो जो हमारे ब्रिटिशर्स होंगे वो प्रॉपर सत्ता दे दी जाएंगे, जो हमारी उस टाइम की कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली जो बनाई जाएगी, ठीक है। और जब तक वो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली उस सत्ता को संभालेगी, जब तक हमारा कोई भी कॉन्स्टिट्यूशन दोनों का रेडी नहीं हो जाता बन के, ठीक है। तो ये पहली बात कही गई हमारी 1947 के हमारे जो एक्ट के अंदर। और जो हमारे ये पारित किया गया, अगर इसके बारे में बात करता हूँ, 1947 का जो एक्ट है ये 4 जुलाई 1947, ठीक है, 4 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को जो हमारा ये प्रस्ताव हमारा किया गया, और एट अठारह जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को इसको मान लिया गया था, ठीक है। तो 4 जुलाई को ये कहाँ हमारा ये, ये पारित किया गया था, ये आपका ब्रिटिश पार्लियामेंट के अंदर, ठीक है। तो आपको डेट याद रखनी है, फोर्थ ऑफ जुलाई 1947 को ये ब्रिटिश पार्लियामेंट के अंदर इसको पारित किया गया, और उसके बाद इसमें जो चर्चा हुई और उसके बाद इसको 18 जुलाई नाइनटीन 1947 को इसको स्वीकार कर लिया गया, इसको एक्सेप्ट कर लिया गया, ठीक है। तो जो भी आप वीडियो देख रहे हो तो आपको मेन मेन पॉइंट्स को आपको शॉर्ट नोट बनाना है ताकि आपको एक स्टोरी क्रिएट हो जाए कि कैसे चीज़ों को लेके चला गया, ठीक है। जब इन्होंने बोला कि भाई ठीक है, अब जब हम ये एक्ट पास हो चुका है तो पहला पॉइंट इन्होंने बोला कि दो जो हमारी कंट्रीज़ हैं उनके दो नाम के नाम से उनको सेपरेट कंट्री बनाया जाएगा, जो कि 15 अगस्त 1947 को भारत और पाकिस्तान के नाम से दो राज्य बना दिए जाएंगे, ठीक है। और उनको जो सरकार की जो सत्ता होगी वो जो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली बनाई जाएगी उनको दी जाएगी जब तक कि कॉन्स्टिट्यूशन उसका बन के रेडी नहीं हो जाता, ठीक है। तो ये पॉइंट उन्होंने बोला। सेकंड पॉइंट के बारे में देखते हैं। देखिए सेकंड पॉइंट उन्होंने बोला कि भारत और जो पाकिस्तान है दोनों को एक एक गवर्नर जनरल होंगे, ठीक है, और जिनकी नियुक्ति हमारा जो मंत्रिमंडल की सलाह से की जाएगी, ठीक है। जो हमारे गवर्नर जनरल होंगे दोनों के अपने अब जो सेपरेट होंगे वो उनकी जो मंत्रिमंडल है उनको उनको इलेक्ट करेंगे कि किसको बनाया जाना चाहिए, और उसके बाद वो जब तक रूल करेंगे जब तक हमारा प्रॉपर कॉन्स्टिट्यूशन क्या हो जाए, बन के रेडी ना हो जाए। थर्ड पॉइंट उन्होंने डिस्कस किया कि संविधान सभा का जो विधानमंडल के रूप में कार्य करना, वही जैसा मैंने डिस्कस किया कि जो संविधान सभा होगी हमारी वो तब तक काम करेगी जब तक हमारा संविधान बन के रेडी नहीं हो जाता, ठीक है। और भारत के जो जितने भी हमारे मंत्री के पद हैं वो हमारे क्या है, जबकि हमारे फिनिश हो गए हो जाएंगे, वो समाप्त हो जाएंगे, ठीक है। और 1935 के अधिनियम में जितनी बातें करी गई थी, देखिए जो हमारा इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन है 1935 में जो हमारा अधिनियम आया था, जो हमारा 1935 का जो एक्ट था, ठीक है, उससे काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंसेज है, ठीक है। उसमें काफ़ी ज़्यादा जो बातें थी हमारी वो इसमें क्या है, थोड़ी सी मॉडिफिकेशन के बाद जो हमारा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 आया था वो ली गई, वो हम आगे डिस्कस करेंगे वो क्या क्या बातें थी जो हमारी एज इट इज़ इसमें उठा के ले, थोड़ा सा चेंज के बाद इन्होंने इसको यूज़ किया गया, ठीक है, 1935 के एक्ट को। और काफ़ी सारी चीज़ें हमारी 1935 के एक्ट की हम अभी आज की डेट में हम क्या है उनको फॉलो भी करते हैं। अगर हम कॉन्स्टिट्यूशन में देखते हैं तो वो सारी चीज़ें क्या हैं, बस थोड़े से मॉडिफिकेशन के बाद हमने उसको यूज़ किया था। तो ये सारे हमारे जो पॉइंट्स थे जो रखे गए, ठीक है। और इस अधिनियम के अंदर ये भी देखा कि हमने जो इंडिया है वो क्या है, एक डोमिनियन स्टेट को बना दिया जाएगा, और इसके अंदर सिंध, बलूचिस्तान है, पंजाब है, और जो वेस्टर्न हमारा पंजाब है, ठीक है, जो ईस्टर्न आपका बंगाल है, और आपका कुछ ये सारी सीमाओं को छोड़कर पूरा हमारा इंडिया को क्या बना दिया गया, एक प्रॉपर एक नया कंट्री का जो रूप में घोषित कर दिया कि भैया ये एक अलग राज्य क्षेत्र रहेगा और ये एक अलग राज्य क्षेत्र रहेगा, ठीक है। और अगर बारे में देखिए इसके बाद हमारा क्या है कि कैबिनेट मिशन के बारे में चर्चा करते हैं। देखिए इसके बाद क्या करा है, जब हमारा जब ये 1947 में हमारा जब इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट को पारित किया गया और ये सारी बातें बोली गई कि भाई अगर हम जो दो कंट्री बनाएंगे अलग अलग, प्रॉपर उनकी जो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली होगी और उनके पास जब तक पावर होगा रूल करने का, जब तक हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बन के रेडी नहीं हो जाता, ठीक है। तो फिर बात करते हैं देखिए कैबिनेट मिशन के बारे में। अब कैबिनेट मिशन की जो स्तुतियाँ थी वो हमारी क्या थी, भारत संविधान का जो 1946 में इसका क्या करा है, इसका जो गठन किया गया, और कैबिनेट मिशन के जो जो हमारे सदस्य थे वो आपके थे स्टेटफोर्ड क्रिप्स, ठीक है, और लॉर्ड पेंथरिस और आपके ए बी अलेक्जेंडर, ठीक है। ये तीन जो हमारे थे ये आपके क्या थे, मेन सदस्य थे आपके कैबिनेट मिशन के बारे में बात करते हैं तो ठीक है। और अगर संविधान सभा का देखिए बात करते हैं तो इसके बारे में सब सबसे पहले जो बोला गया था वो स्वराज पार्टी ने 1924 ठीक है 1924 में में स्वराज पार्टी में इसके बारे में इसको जो बात बोली थी कि भाई इसकी रचना ऐसे होनी चाहिए, फिर इसकी तो काफ़ी सारी चीज़ें इन्होंने अपने जो फैक्ट अपने रखे थे सामने, ठीक है। तो देखिए संविधान सभा में जो हमारी बात करते हैं मेंबर्स के बारे में, देखिए जो मेंबर्स वाला क्वेश्चन है काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है जी कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली में कितने नंबर ऑफ मेंबर्स थे और उनको कैसे कैसे उनको इलेक्ट करा गया, ठीक है। देखिए संविधान सभा के अंदर टोटल जो नंबर ऑफ मेंबर थे वो थे 389 मेंबर्स, ठीक है। और वो 389 मेंबर के अंदर 292 मेंबर थे हमारे, दो सौ बानवे मेंबर थे जितने भी ब्रिटिश प्रोविंस थे, ठीक है, ब्रिटिश प्रांतों से लिए गए थे। चार थे हमारे देखिए चीफ कमिश्नर, जो हमारे जो चीफ कमिश्नर क्षेत्र थे जितने भी हमारे, उनके प्रॉपर जो रिप्रेजेंटेटिव थे, प्रतिनिधि थे, ठीक है। और तिरानवे या कि 93 हमारे थे देशी रियासतें, जो हमारी देशी रियासतें थी राजा महाराजाओं की, वहाँ से लिए गए थे प्रतिनिधि, ठीक है। तो अब अकॉर्डिंग टू कैबिनेट मिशन, अब कैबिनेट मिशन के अनुसार हम देखते हैं 1946 में जो संविधान सभा का जो चुनाव हुआ, देखिए उसमें टोटल 389 सदस्यों में से जो हमारे अगर बात करें प्रोविंस के तो हमारे क्या है 296 जो इलेक्ट करे गए, और जो देखिए जिसमें 208 हमारे मुस्लिम थे, ठीक है, और जो अगर बात करें सॉरी 208 हमारे कांग्रेस के थे और 73 हमारे क्या थे मुस्लिम लीग के थे और 15 हमारे क्या है अन्य दल के थे, ठीक है। और इलेक्शन की अगर बात करें तो इलेक्शन इस हिसाब से किया गया कि हमारा कि जो प्रतिनिधि चुना गया तो 10 लाख के ऊपर हमारा एक प्रतिनिधि, ठीक है, 1 मिलियन जो हमारे जो अगर जो हमारा बात करते हैं आबादी के बारे में तो 1 मिलियन आबादी के ऊपर एक प्रतिनिधि को चुना गया। इस तरीके से हमारा जो, जो हमारा इलेक्शन था उस तरीके से बनाया गया कि भाई इतने लोगों के ऊपर एक उम्मीदवार रहेगा हमारा, ठीक है, जो हमारा जो रिप्रेजेंट करेगा हमारे संविधान सभा के, के सदस्य को, ठीक है। तो ये कुछ बातें थी इंपॉर्टेंट। 9 दिसंबर 1946, ठीक है, और 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की पहली बैठक हुई, ठीक है। नाइन्थ दिसंबर 1946 को संविधान सभा का जो फर्स्ट जो इसकी सिटिंग हुई वो आपकी क्या हुई, दिल्ली के अंदर, वो हुई थी आपकी काउंसिल चैम्बर के अंदर, ठीक है, और उसकी क्या है उसकी लाइब्रेरी के बिल्डिंग के अंदर। तो आपको पूछा जाता है कि जो आपकी पहली जो हमारी जो संविधान सभा की जो बैठक थी वो कब हुई, वो आपकी 9 दिसंबर 1946, ठीक है, 9 दिसंबर 1946 को हुई थी, और जो आपके नई दिल्ली के अंदर कौंसिल चैम्बर के एक, एक लाइब्रेरी के अंदर हुई थी, ठीक है। और इसी के अंदर हमारा क्या था, जो मुस्लिम लीग ने इसका क्या कर था, बहिष्कार कर दिया था कि भाई इसमें उन्होंने बोला था कि हम एक पाकिस्तान चाहते हैं और पाकिस्तान के लिए एक अलग संविधान सभा की उन्होंने मांग रखी थी, ठीक है। तो ये हमारा हुआ था 9 दिसंबर 1946 को, जो भी हमारी क्या हुई थी फर्स्ट सेटिंग हुई थी, ठीक है। और मेंबर्स के बारे में बात करते हैं तो हमारे कितने मेंबर थे, देखिए अगर अकॉर्डिंग टू कैबिनेट मिशन जो टोटल सदस्य थे हमारे 389। तो ये क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है, नंबर ऑफ जो हमारे जितने भी जो मेंबर्स थे आपके, ठीक है, कैबिनेट मिशन के अंदर, ठीक है।
अब देखिए नेक्स्ट देखते हैं आपके जो इतने भी हमारी रियासतें थी इन सब के बाद जब सारी चीज़ें चलती रहीं तो उसके टाइम पे कैबिनेट मिशन ने एक अंतरिम इंटरिम गवर्नमेंट का भी जो हमारा क्या है इंटरिम सरकार बनाई, इंटरिम कैबिनेट बनाई, जिसमें क्या है जो जब तक काम करते थे, जब तक हमारा क्या है कि आपका जो कॉन्स्टिट्यूशन है बन के रेडी नहीं हो जाता। तो इंटरिम गवर्नमेंट में कुछ हमारे पद थे उसके बारे में डिस्कस करते हैं। फॉर एग्जाम्पल देखिए जवाहरलाल नेहरू, अगर हम बात करते हैं जवाहरलाल नेहरू, तो उनको हमारा जो डिपार्टमेंट दिया गया तो उसके बारे में देखते हैं। देखिए जो हमारी इंटरिम गवर्नमेंट थी, ठीक है, और कौन कौन से हमारे डिपार्टमेंट, कौन कौन से हमारे क्या है कि लोगों ने जो हमारे संभाले, ठीक है, इंटरिम गवर्नमेंट के अंदर। तो जवाहरलाल नेहरू को दिया गया एक्सटर्नल अफेयर। अगर हम बात करते हैं सरदार वल्लभ भाई पटेल, ठीक है, सरदार वल्लभ भाई पटेल को होम और आपके इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को हमारा फूड एंड एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री दी गई, और जो डॉक्टर जॉन मथाई को दिया गया इंडस्ट्रियल एंड सप्लाईज, ठीक है, और जगजीवन राम लेबर मिनिस्टर थे हमारे, और सरदार वल्लभ भाई पटेल को डिफेंस मिनिस्टर भी बनाया गया। तो ये हमारे क्वेश्चन डिस्कस करने का मोटो क्या है, देखिए कई बार पूछ लेते हैं आपके जो इंटरिम गवर्नमेंट के फर्स्ट डिफेंस मिनिस्टर कौन थे, ठीक है, आपके राजेंद्र प्रसाद हमारे जो थे उनके पास कौन सा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के पास कौन सा जो हमारा डिपार्टमेंट था इनके इंटरिम गवर्नमेंट के अंदर, ठीक है। तो कुछ हमारे जो पॉलिटिकल आपके पोस्ट भी पूछ ली जाती है कि भाई कौन कौन से हमारे जो पोस्ट थी इंटरिम गवर्नमेंट के अंदर, ठीक है। तो ये इंटरिम गवर्नमेंट का काम क्या था हमारा देश को जब तक चलाना, जब तक हमारा क्या है कि आपका जो कॉन्स्टिट्यूशन बन के रेडी नहीं हो जाता, ठीक है। और फिर देखिए बात करते हैं जब हमारी ये सब चीज़ें चलती रहीं तो संविधान सभा में टोटल 296 जो हमारे देखिए प्रतिनिधियों का जो विभाजन था वो हमारा कैसा था, 213 सामान्य थे, ठीक है। और बात करते हैं देखिए समुदाय, दो हमारे 296 जो हमारे प्रतिनिधि थे टोटल मान लो, ठीक है, जिसका हमारा क्या हुआ था इलेक्शन करके जो लिए गए थे, तो उसमें तीन कम्युनिटी में हमारा उनको डिवाइड किया गया था, ठीक है। पहला जो था हमारा देखिए 213 हमारे जनरल में आते थे, उसमें हमारे सामान्य वर्ग के जितने भी लोग हैं, ठीक है, और जो हमारे 79 जो हमारे उम्मीदवार थे उसमें हमारे क्या है जो मुस्लिम समुदाय के लोग थे, और ठीक है, और आपके जो चार थे हमारे वो सिख समुदाय के थे, और बचे हुए सारे किसके अंदर आते थे 213, ठीक है। तो इस आधार पे उन्होंने क्या है सांप्रदायिक आधार पे उनको डिवीजन किया गया था जो हमारे जितने भी इलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल जैसे मैंने अभी डिस्कस किया 389 के अंदर 296 हमारे जो है ब्रिटिश जो हमारे प्रांतों थे वहाँ से इलेक्ट करे गए थे, उम्मीदवार थे, ठीक है, और बाकी हमारे क्या थे मुस्लिम लीग और उसके आपके अन्य थे, ठीक है। तो अब जब ये सारी चीज़ें डिस्कस हो गई तो फिर उसके बाद क्या है संविधान सभा का निर्माण किया गया कि कौन कौन से संविधान सभा में हमारे मेंबर होंगे उनके बारे में देखिए देखते हैं। अब संविधान सभा के जो सदस्य थे उसमें अनुसूचित जाति के बारे में बात करते हैं तो जो एसटी थी, देखिए जो हमारे शेड्यूल्ड ट्राइब्स होते हैं जो उनकी सीटें कितनी थी वो 33, ठीक है। तो ये क्वेश्चन पूछा गया है देखिए कई बार कि जो हमारे संविधान सभा के अंदर अनुसूचित जनजाति के सदस्यों की संख्या कितनी थी, कितने मेंबर्स थे उसमें, तो वो 33 मेंबर्स हमारे उसके अंदर थे, ठीक है। तो संविधान सभा के अंदर और अगर फीमेल्स के बारे में बात करें तो 15 जो हमारे जो, जो फीमेल्स थी, जैसे उनका अगर मैं नाम बताऊं तो कुछ का देखिए देखिए अम्मू स्वामीनाथन है, एनी मैसरीन है, बेगम एजाज रसूल है, दक्षयानी वेलायुद्दीन है, दी दुर्गाबाई है, जी दुर्गाबाई है, हंसा मेहता है। तो ऐसे 15 जो हमारी क्या थी, 15 जो हमारी महिलाओं को जगह दी गई थी संविधान सभा के सदस्यों के अंदर, ठीक है।
और देखिए 11 दिसंबर 1946 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने संविधान सभा का जो पहले दो हमारे क्या है, स्थायी अध्यक्ष चुना गया था और इससे पहले पहले किसको चुना गया था हमारे सच्चिदानंद सिन्हा, ठीक है, वो हमारे उनको क्या किया गया था, टेम्परेरी जो अध्यक्ष चुना गया था उन उनको। और उसके बाद जो 11 तारीख को उनको क्या गया था, उनको एक परमानेंट जो अध्यक्ष चुना गया था हमारे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को, ठीक है। और संविधान सभा की जो कार्रवाई होती है आपकी 13 दिसंबर 1946 को हमारी जवाहरलाल नेहरू द्वारा पेश किए गए उद्देश्य के प्रस्ताव से प्रारंभ हुई थी। अगर बात करते हैं, देखिए कब ये स्टार्ट किया गया, जो हमारी कार्रवाई थी प्रॉपर, वो आपकी आपकी 13 दिसंबर 1946 को आपके जवाहरलाल नेहरू ने जब इसका पहला जो जो पेश किया था हमारा, ठीक है, तो पहला उद्देश्य जो आपका एम जो आपका एम जो लेटर था वो उद्देश्य प्रस्ताव पेश किया था, उससे हमारा एक्चुअल में इसका जो काम स्टार्ट हुआ था। और 22 जनवरी 1947 को इस प्रस्ताव की क्या कर दी गई थी, उसको मान लिया गया था, स्वीकृति दे दी थी, ठीक है, ताकि जब सारी चीज़ें समितियाँ हैं वो आपकी क्या है प्रॉपरली काम करने लगे। और बी एन राव द्वारा बनाए गए संविधान, देखिए बी एन राव ने क्या करा था, एक संविधान को ये ये पूरा जो संविधान था वो बी एन राव के द्वारा बनाए गए संविधान का जो प्रारूप पर विचार करने के लिए इसकी फिर बैठक चलाई गई, ठीक है। अब बैठक चलाई गई तो उसमें क्या है, उसमें इसकी प्रॉपर इसका वाचन किया गया, इसको पढ़ा गया कि क्या क्या चीज़ें इसमें देखिए प्रॉब्लम्स हैं या फिर इसमें कोई भी चीज़ अगर हमें एक रेक्टिफाई करनी है तो उसको रेक्टिफाई किया जाए, उसके बाद इसको इंप्लीमेंट किया जाए, ठीक है। तो अब देखिए इसके बाद हम ड्राफ्टिंग कमेटी बनाई गई और ड्राफ्टिंग कमेटी के बारे में देखिए देखते हैं कि कौन कौन सी कमेटी थी और उसके अंदर कौन कौन से लोग थे जिनको पर्टिकुलर क्या है जो जो चीज़ें हेड करनी थी, ठीक है। बात करते हैं देखिए यूनियन पावर ऑफ कमेटी, अगर यूनियन पावर ऑफ कमेटी के बारे में बात करें तो पंडित जवाहरलाल नेहरू को दी गई। अगर संचालन समिति के बारे में बात करें तो आपका क्या है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ठीक है। प्रा, प्रारूप समिति है जो आपकी ड्राफ्टिंग कमेटी है, उसके जो हमारे हेड थे वो थे डॉक्टर बी आर अंबेडकर, ठीक है। यूनियन कॉन्स्टिट्यूशन कमेटी है आपके पंडित जवाहरलाल नेहरू थे, ठीक है। रूल्स ऑफ प्रोसीजर, आपका रूल्स ऑफ प्रोसीजर और कमेटी थी आपकी थी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा हेड करी गई। स्टीयरिंग कमेटी या कि संचालन समिति जो आपकी है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा, ठीक है। तो ये कुछ कमेटी बनाई गई जो अपने अपने जो अपने काम को जो हेड करेंगे और उसके बाद क्या है हमारा जो जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है उसको हमारा हमारा क्या करा गया, बनाया गया और उसको बाद में प्रॉपर उसको देखा गया कि कौन कौन सी जो कमियां हैं वो जो हम क्या कर सकते हैं दूर कर सकते हैं और फिर उनको रेक्टिफाई कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें चली गई लेके और उसके बाद जब देखिए बाद में सारी चीज़ें हुई तो तब क्या हुआ कि दो वर्ष ग्यारह महीने और अठारह दिन, ठीक है, टू इयर्स इलेवन मंथ और एटीन डेज, इतने टाइम में ये हमारा जो संविधान है वो क्या हो गया, कॉन्स्टिट्यूशन हमारा पूरा बना। और टोटल जो बहस के बारे में बात करें तो 114 दिन हमारे क्या है ये इसकी प्रॉपर बहस करी गई, ठीक है। और, और टोटल मिला के अगर बात देखते हैं कि 26 नवंबर 1949 को इसको पारित किया गया, ठीक है, 26 नवंबर 1949 को इसको क्या कर दिया गया, प्रॉपर तरीके से पारित कर दिया गया। और इसके कुछ भाग लाइक जैसे देखते हैं तो पार्ट 22 है, 395 आर्टिकल है और आपके आठ अनुसूचियाँ थी उस टाइम पे, ठीक है। जब ये बना था संविधान तो हमारा उसमें 395, तीन पचानवे आर्टिकल 22 पार्ट और 8 हमारे क्या थे, शेड्यूल थे। और अगर हम 2020 आज प्रेजेंट डेट के बारे में बात करते हैं तो एक्चुअल में अभी अभी इसमें क्या है 448 448 आर्टिकल हैं 25 पार्ट हैं और 12 शेड्यूल हैं, ठीक है। और अमेंडमेंट के बारे में बात करें तो अभी 104 अमेंडमेंट है अभी आज की डेट में, ठीक है। तो इसको इसको कुछ चीज़ें हमारी क्या है, इसकी इंप्लीमेंट कर दी गई। और अगर देखते हैं तो इसमें कंप्लीटली इसको 26 जनवरी 1950 को क्या कर दिया गया, इसको जो जो रिमेनिंग कुछ हमारे आर्टिकल थे जो कि अभी इंप्लीमेंट नहीं कर रहे थे, तो 26 जनवरी 1950 को कंप्लीटली हमारा क्या कर दिया गया, संविधान को लागू कर दिया गया। तो ये हमारी क्या थी, थोड़ी सी एक शॉर्ट स्टोरी थी हमारी कि इस तरीके से हमारी चीज़ों को लेके चला गया, ठीक है। अब देखिए कुछ बात करते हैं कि इसके बारे में कि फर्स्ट इलेक्शन हमारे देखिए 1951 और 52 में जब हुए, उससे पहले हमारी संविधान सभा ही रूल करती रही और हमारी क्या है जो जो इंटरिम गवर्नमेंट बनाई थी वो चलती रही। और उसके बाद हमारा क्या है जो फर्स्ट आम इलेक्शन हुए थे 1951 से 52 के बीच में, और उसके बाद जो नई संसद बन के आई, ठीक है, और उसके साथ साथ अंतरिम सरकार के रूप में उसने काम किया था, ठीक है। और संविधान सभा के देखिए उस कुछ और काम थे, जैसे फॉर एग्जांपल बात करते हैं, उन्होंने 1949 में राष्ट्रमंडल में भारत की सदस्य का सत्यापन किया था, ठीक है। 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को, ठीक है, 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को क्या किया रहा था, जो हमारा नेशनल फ्लैग है, तो राष्ट्रीय ध्वज है, उसको अपनाया गया। 24 जनवरी, ठीक है, 1950 को राष्ट्रीय गान और राष्ट्रीय गीत को क्या कर दिया गया, अपनाया गया हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली ने, ठीक है। तो ये सारे काम भी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली ने किए। और देखिए अब बात करते हैं, देखिए अब संविधान की कुछ प्रमुख बातें के बारे में। देखिए संविधान की सबसे पहली बात है क्या है कि इसके अंदर हमें सब चीज़ों को इंक्लूड करा गया है, ठीक है, चाहे प्रियम्बल हो चाहे हमारी कोई भी चीज़ें हो, तो सारी चीज़ें हम इसमें डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तो ये बेसिक जर्नी थी हमारी कि यहाँ पर हमारा देखिए 26 जनवरी 1950 को इसको इम्प्लीमेंट किया गया। और नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि भाई क्या क्या इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, क्या क्या प्रियम्बल है, प्रियम्बल में क्या, कैसे प्रियम्बल को हमारा क्या है जो इंक्लूड करा गया इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much, stay home, stay safe.